माननीय प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र, घर पे रहो, स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनो और जिम्मेदार बनाओ से शुरुआत कर रहा हूं। कोरोना संक्रमण के संदर्भ में तंत्र द्वारा लिए गए निर्णयों के पालन हेतु पुलिस विभाग द्वारा तमाम प्रयास किए जा रहे हैं। कुछ किस्सों में इन प्रयासों से पुलिस लोगों को परेशानी हो सकती है, लेकिन ये प्रयास लोगों के स्वास्थ्य के हित में लेना आवश्यक है। इन प्रयासों में लोग सहयोग दें और पुलिस की कानूनी कार्रवाई से बचें और ध्यान में रखें कि नियमों का उल्लंघन होने पर पुलिस कार्रवाई होती है। कुछ लोग अन्य नागरिकों के स्वास्थ्य पर जोखिम पैदा हो ऐसी गैरकानूनी प्रवृत्ति कर रहे हैं, ऐसे लोगों की पहचान करके सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कुछ जिलों में लोग चलते हुए वतन की ओर पाए गए हैं, ऐसे लोगों को जहां भी मिले उस जिले के शेल्टर होम में रखने की सूचना दी गई है। अन्य राज्यों के साथ संकलन करके वहीवटी तंत्र के द्वारा ऐसे लोगों को उनके वतन तक पहुंचाने की कार्रवाई भी की जाएगी। कुछ जिलों में आंतर जिला मूवमेंट जहां लोग करना चाहते हैं, ऐसे लोगों से मेरी अपील है कि ऐसी मूवमेंट को टालें। ये आपके और समग्र समाज के हित में है। अनिवार्य संजोगों में ही ऐसी आवाजाही परमिट मिलने पे ही करें। ऐसे कई किस्से सामने आए हैं जिसमें आंतर जिला मूवमेंट के कारण अन्य जिलों में संक्रमण बढ़ा है। इसे ध्यान में रखते हुए अन्य जिलों में प्रवेश के बाद नियत समय के लिए क्वारंटाइन में रहें। हाल में ही गिर सोमनाथ जिले के कोडीनार में बने एक किस्से में आठ लोगों द्वारा अहमदाबाद से कोडीनार जाने के लिए दो अलग-अलग पास बनवाए गए थे, लेकिन दोनों पास में एक ही ड्राइवर और गाड़ी को की मंजूरी ली गई थी। बाद में कुल नौ लोग एक साथ प्रवास करते हुए पकड़े गए। इन तमाम लोगों के खिलाफ गुना दर्ज किया गया है। ऐसे ही एक अन्य किस्से में बस मालिक के खिलाफ गुना दर्ज करके बस भी डिटेन की गई है। इसलिए ये ज़रूरी है कि लोग जागृत बनकर सावधानी रखें और और लोगों से भी सावधानी रखवाएं। अहमदाबाद शहर सहित राज्य के तमाम रेड जोन विस्तारों में तंत्र द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों का सख्त पालन करवाया जा रहा है। सोशल डिस्टेंस का अभाव या भीड़ की जानकारी मिलने पर पुलिस के द्वारा कानूनी कार्रवाई की जा रही है। प्रतिबंधित सेवाएं या प्रवृत्ति और दुकान कार्यरत होने के किस्सों में पुलिस के द्वारा कानूनी कार्रवाई सतत की जा रही है। संक्रमण से बचने के लिए और लोगों के इकट्ठा होने से रोकने के लिए पुलिस के द्वारा सर्वेलेंस भी रखा जा रहा है। कोरोना वायरस संक्रमण से मुक्त हुए पुलिस अधिकारी और कर्मचारी तुरंत अपनी ड्यूटी पे हाजिर होकर संक्रमण के इस खिलाफ इस लड़ाई में फिर से शामिल हो रहे हैं, जो फर्ज के प्रति उनकी कटिबद्धता दर्शाती है। आज समग्र राज्य में कुछ कुल 42 पुलिस कर्मचारी कोरोना वायरस संक्रमण से मुक्त हुए हैं। जो कर्मचारी संक्रमित लोगों के संपर्क में आने के कारण होम क्वारंटाइन किए गए थे, उनमें से 30 कर्मचारियों को की होम क्वारंटाइन की अवधि पूर्ण हुई है और वे वापस ड्यूटी के ऊपर आ गए हैं। कल डिटेन किए गए वाहनों में से राज्य में कुल 5,832 वाहन मुक्त किए गए हैं। अब तक कुल दो लाख बारह हजार तीन सौ छिहत्तर वाहन मुक्त किए जा चुके हैं। सोसाइटी में लगे सीसीटीवी भी चेक किए जा रहे हैं। राज्य में कल ऐसे 20 गुना दाखिल हुए हैं और 19 लोगों को उनकी तहत पकड़ा गया है। अभी तक ऐसे छह सौ उनचास गुना में 903 लोगों को हिरासत में लिया गया है। लॉकडाउन के अमल पर पुलिस के द्वारा निरंतर ड्रोन, सीसीटीवी और एएनपीआर के माध्यम से भी नज़र रखी जा रही है। राज्य में कल ड्रोन की मदद से कुल एक सौ तिहत्तर गुना दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे कुल बारह हजार इक्यावन गुना दर्ज हुए हैं और ऐसे गुना में कुल बाईस हजार तीन सौ पंद्रह लोगों की अटकायत भी हुई है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर कल सत्तानवे गुना दर्ज करके तिरानवे लोगों को हिरासत में लिया गया है। अब तक ऐसे कुल दो हजार नौ सौ तिरपन गुना संपूर्ण राज्य में दर्ज किए गए हैं।
अब तक ऐसे गुना में कुल चार हज़ार बयासी लोगों को भी हिरासत में लिया गया है। सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत खबर या अफवाह के 18 गुना दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे 734 गुना में कुल एक हज़ार चार सौ अट्ठानवे लोगों को हिरासत में लिया गया है। कल सोशल मीडिया के द्वारा अफवाह फैलाने पर पुलिस के द्वारा 9 अकाउंट बंद किए गए हैं। अब तक कुल 685 अकाउंट पुलिस के द्वारा बंद किए जा चुके हैं। एएनपीआर एनालिसिस के द्वारा 44 गुना और आज तक कुल एक हज़ार दो सौ सतहत्तर गुना दर्ज किए जा चुके हैं। वीडियोग्राफर के द्वारा की गई शूटिंग के आधार पर कल 215 गुना और आज तक ऐसे कुल तीन हज़ार दो सौ उनचास गुना दर्ज किए गए हैं। प्रहरी जैसे खास वाहनों पे लगे कैमरे की मदद से उनहत्तर गुना और अब तक ऐसे कुल 119 गुना दर्ज किए गए हैं।